अगर आपकी भी स्किन डल हो रखी है, अनिवन स्किन टोन है, हाइपर पिग्मेंटेशन है या फिर मेरी तरह डाक स्पॉट है, सन डैमेज हो रखा है तो आपने बहुत सारे वाइटमिन सीरप यूज कर लिए बट कोई भी रिजल नहीं दे रहा तो डेफिनेटली आपको पि आपके आल टाइप अफ दी स्किन के लिए बहुती अच्छा है तो गाइज मोस्ट इंपर्टन बात अगर आपके फेस पर डाक स्पॉट या पिग्मेंटेशन है वो विदिन थी डेज में क्योर हो जाएगा और आपको ब्राइटनर और ग्लोइंग स्किन चाहिए तो विद प्राइन है औरेंज एक्स्ट्राक्ट है कोकाडू प्लम है फ्रूट एक्स्ट्राक्ट है सिट्रक्स एक्स्ट्राक्ट है ऐसे बहुत सारे नैच्रल इंग्रीडियंट यूज किये गए हैं ये इंग्रीडियंट मेलानिन प्रोड़क्शन को बहुत हद तक कम कर देता है जो और रिंकल्स को भी बहुत अतकम कर देता है वाइटमेंसी एक पावरफुल अंटियोक्सिडेंट होता है जो स्कीन में फ्री राडियकल से बचाता है और एजिंग और स्कीन डामेज के कारण से भी बचाता है अगर आपके स्कीन में रेडनेस है या मेरी थरह थोड़े बहुत एकने या इंफ्लामेशन होते है देन इसमें अंटियांफ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है जो की एकने प्रोन स्कीन और सेंसिटिव स्कीन में वग करती है अब हम देखते हैं इसे यूज कैसे करना है आपको बस 3-5 drops आपके हैंड में लेना है देन आपको फेस या नेक प पीस में यह आता है यू नो गाइस मैं जो पीसे यूज किया था तो मैंने पैच टेस्ट के थी क्योंकि और डारेक्ट लिए कौनसे भी प्रोडक्ट हम स्कीन पे नहीं लगाना चाहिए क्योंकि साइड इफेक्ट हो सकते हैं तो आपको कान के नीचे गले पे एक पैच लगाया तो डाक स्पोट थोड़े भूत कम हो रहे है और अभी मैं रोज दिन बदिन इसे यूज कर रही हूँ तो मुझा एक्सपिरेंस इसका भूत ही अच्छा है तो आपको भी मेरी तरह अच्छा एक्सपिरेंस चाहिए डाक स्पोट के रिलेटेड ग्लोइं स्कीन चाह देन आप मेरा ये कूपन कोट भी यूज कर सकते हो और शॉपिंग कर सकते हो ये प्रोड़क्ट डिस्कवर पिलग्रिम.com से मिल जाएंगे थैंक यू सो मच